papanoofunart। तो आज की जो वीडियो है वो class-1 के लिए GK की worksheet है। इसमें मैंने 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट GK के क्वेश्चन ऐड किए हैं। तो worksheet बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो आप एंड तक वीडियो को ज़रूर देखना, क्योंकि बच्चों को आप रेगुलरली जो सब्जेक्ट पढ़ाते हैं बच्चे कई बार उसमें बोर हो जाते हैं। आप, अगर आप थोड़ा GK में थोड़ा उनको इम्प्रूव करना चाहते हैं तो ऐसी worksheet बच्चों को ज़रूर बना के दें। इससे उनका इंटरेस्ट भी पढ़ाई में बढ़ेगा और उनके जनरल नॉलेज भी इम्प्रूव होगी। तो स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरी वीडियोस रेगुलरली नहीं देखते तो प्लीज़ वीडियोस को रेगुलरली देखें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले first question, how many consonants are there in English alphabet? In English alphabets में टोटल जो अल्फ़ाबेट होते हैं 26 होते हैं, बट उसमें उन्होंने पूछा है कंसोनेंट, तो कंसोनेंट है 21। ठीक है। How many vowels are there in English alphabets? तो यहाँ पर कंसोनेंट पूछे थे, तो यहाँ पर वॉवल्स, वॉवल्स हैं 5। Which month has the least number of the days? कौन सा मंथ है जिसमें कम से कम, अ, बाकी मंथ्स के, अ, अकॉर्डिंगली बहुत कम डेज हैं, 28 डेज हैं, तो वहाँ पर है फेब्ररी। ठीक है, फेब्ररी जो मंथ है उसमें 28 डेज होते हैं। अगर लीप ईयर हो तो उसमें 29 डेज होते हैं और लीप ईयर आता है after 4 years. Next question, how many hours, hours are there in a day? एक दिन में कितने, अ, घंटे होते हैं? आवर्स होते हैं 24 आवर्स। ठीक है, मैं क्वेश्चंस के सिर्फ आंसर नहीं बताती, उसके साथ साथ मैं इस worksheet में साथ साथ में छोटे छोटे फैक्ट्स भी बताऊंगी, आप वो भी नोट कर लेना। एक, अ, वन डे में 24 आवर्स होते हैं। तो next question, question number 5, how many months are there in a year? एक मंथ में कितने ईयर्स होते हैं? 12 मंथ्स होते हैं। 1 ईयर में 12 मंथ्स होते हैं, 365 डेज होते हैं। ठीक है, अगर लीप ईयर हो तो 366 डेज होते हैं। तो ये भी फैक्ट आपने याद रखना है। तो which animal known as the ship of the desert? Desert की शिप किसे कहा जाता है? तो कैमल। कैमल को डेजर्ट की शिप कहा जाता है। तो या कैमल के, अ, बॉडी पर, अ, हम्प होता है जिसमें एक, अ, एनिमल है। क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि उन, अ, name the animal which has hump on his back, तो वो आंसर होगा, वो उसका आंसर भी कैमल ही होगा। Question number 7, which animal gives us wool? हमें कौन सा एनिमल वूल देता है? Sheep. What is the meaning of green light in the traffic? Traffic में ग्रीन लाइट का मतलब होता है गो। ठीक है, सबसे पहले रेड, रेड का मतलब स्टॉप, फिर येलो का मतलब वेट करना होता है और ग्रीन का मतलब होता है गो। ठीक है, तो ये भी ट्रैफिक लाइट सिग्नल्स के जो याद करने हैं क्वेश्चंस आपने। Which part of the plant is below the ground? जो प्लांट होता है उसका जो पार्ट, अ, ग्राउंड के नीचे ग्रो होता है उसे हम कहते हैं रूट, और जो ग्राउंड के अबव होता है उसे हम कहते हैं शूट। ठीक है, तो ये भी आपने, अ, याद रखना है। Question number 10, which is the tallest animal in the world? Tallest animal, most common and important question is जिराफ। ठीक है, how many minutes are there in hour? एक आवर में कितने मिनट्स होते हैं? 60 मिनट्स। अभी आपने किया था वन डे में कितने आवर्स हैं? 24 आवर्स। वन आवर में कितने मिनट्स हैं? 60 मिनट्स। ठीक है, तो ये भी आपने क्वेश्चंस याद रखने हैं। Next question, what is baby cow called? Baby cow के बेबी को बोलते हैं काफ। ठीक है, बेबी शीप, शीप के बेबी को हम बोलते हैं लैम्ब। तो जितने भी यंग वंस हैं एनिमल्स के, उनके नाम भी याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्वेश्चंस जो हैं कहीं से भी पूछे जा सकते हैं एग्जाम्स में। Next question, which is the largest country in the world? Largest country कौन सी है? रशिया। ठीक है, ये आप मैप देखेंगे, मैप में ऊपर इंडिया के ऊपर जो चाइना है, चाइना के ऊपर जो शो होता है वो रशिया ही है। ठीक है, largest, largest and flightless, flightless bird in the world, जो बड़ा भी है और वो उड़ भी नहीं सकता, वो कौन सा पक्षी है? ऑस्ट्रिच। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पेपर में बच्चों को जरूर पूछा जाता है। Who is known as Bapu? Bapu हम किसे कहते हैं? महात्मा गांधी जी को। महात्मा गांधी जी को बापू के नाम से जाना जाता था। How many spokes are in Ashoka Chakra? Ashoka Chakra में कितने स्पोक्स हैं? 24 स्पोक्स। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टीचर्स डे हम कब सेलिब्रेट करते हैं? फिफ्थ ऑफ सितंबर। ठीक है, जो अभी था सितंबर में, fifth of September. Next question, how many planets are there in our solar system? हमारे सोलर सिस्टम में कितने प्लैनेट्स हैं? 8 प्लैनेट्स। ठीक है, और हमारा अर्थ कौन से नंबर पे आता है? थर्ड नंबर पर। ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। और अर्थ को हम ब्लू प्लैनेट भी कहते हैं। Which animal has a pocket for her baby? कौन सा एनिमल है जो अपनी पॉकेट में बेबी रखता है? कंगारू। ठीक है, तो next question, next question, question number 21, environment day हम कब सेलिब्रेट करते हैं? Every year fifth of June. On which date Christmas day is celebrated? Christmas day हर साल कब मनाया जाता है? ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को, twenty fifth of December. We wear woollen clothes in which season? Woollen clothes हम कब पहनते हैं? विंटर सीजन में, winter season. Which is the national flower of India? National flower India का कौन सा है? लोटस। नेशनल एनिमल इंडिया का कौन सा है? टाइगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल ट्री हमारा कौन सा है? बानियान ट्री, जिसे हम बरगद का पेड़ भी कहते हैं, बानियान ट्री। नेशनल फ्रूट कौन सा है? मैंगो। देखो मैंने एक worksheet बनाई हुई है, उसमें सभी नेशनल सिंबल्स को डिटेल में समझाया है, आप मेरी चैनल पर जरूर विजिट करके वो वीडियो देख सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल गेम कौन सी है इंडिया की? हॉकी।
ठीक है। Question number 29, festival of lights हम किसे कहते हैं? हम सभी जानते हैं Diwali. Festival of colour is Holi. What is the largest planet in our solar system? सबसे बड़ा प्लैनेट कौन सा है? Jupiter. Jupiter is the biggest planet of our solar system. Which planet is known as blue planet? जो अभी मैंने समझाया था आपको पीछे, अर्थ को, द अर्थ को हम ब्लू प्लैनेट भी कहते हैं। और रेड प्लैनेट हम किसे कहते हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन उसी पे है। रेड प्लैनेट हम कहते हैं मार्स को। ठीक है, जो मंगल मिशन जो हमने इंडिया वालों ने किया था उसी को, मार्स को हम रेड प्लैनेट कहते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of our galaxy? Galaxy का नेम क्या है हमारी? Very important question, Milky Way. ठीक है, हमारी गैलेक्सी का नाम बच्चों को जरूर आना चाहिए, Milky Way. Where does the sunrise? Sun कहाँ पर राइज होता है? ईस्ट से। ठीक है, और एक क्वेश्चन और भी है, द सब, लैंड जिसे राइजिंग सन कहा जाता है वो है जापान। नेक्स्ट, इंडिया में कौन सी स्टेट में सबसे पहले सन आ, आता है? अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, तो ये भी आपने याद रखना है। The sun sets in which direction? तो कौन सी डायरेक्शन में सन सेट्स होता है? वेस्ट में। ईस्ट में उगता है और वेस्ट में सेट होता है। Question number 37, how many continents in the world? 7 continents. How many states are in India? 29 state. ठीक है, 29 स्टेट्स हैं इंडिया की। Which is the longest river in India? The Ganga. इसे होली रिवर भी कहा जाता है और लॉन्गेस्ट रिवर तो है ही यही हमारी। Who was the first women prime minister of India? जैसे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर का क्वेश्चन आता है तो वैसे ही फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर का क्वेश्चन भी जरूर पूछा जाता है, तो वो था Mrs Indira Gandhi. Next question, what is the national song of India? National song India का कौन सा है? नेशनल एंथम तो होता है जनगण मन, तो सॉन्ग पूछा है तो वो है वंदे मातरम, जिसे किसने लिखा था? बंकिम चंद्र चैटर्जी ने वंदे मातरम को लिखा था। और जनगण मन किसने, किसने लिखा था? वो लिखा था रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। Next question, what is the national heritage animal of India? Heritage animal कौन सा होता है? एलिफेंट। ठीक है। What is the national aquatic animal? Aquatic animal कौन सा है इंडिया का? डॉल्फिन।
Next question number 44, how many bones are in human body? 206। ठीक है, ये याद रखना है। और अब क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि इन्फेंट, छोटे बेबी में, न्यू बॉर्न बेबी में कितनी बोन्स होती हैं? उसमें 300 बोन्स होती हैं। ठीक है, name four main direction, north, south, east and west. These are the main four direction. What is the capital of India? Capital of India is New Delhi. Most important question. Earth's only natural satellite, ये भी बहुत important question है। Moon. हमारा नेचुरल सैटेलाइट अर्थ की कौन सी है? Moon. Independence Day is celebrated on, Independence Day India का कब सेलिब्रेटेड किया जाता है? फिफ्टींथ ऑफ अगस्त। और ये कब स्टार्ट हुआ था? 1947 में इंडिया हमारा आज़ाद हुआ था। Next question, name the closest planet to the sun. Sun के पास कौन सा है? Planet Mercury. This is the first planet. Which is the smallest state in India? Smallest state कौन सी है? गोवा। अगर उन्होंने पूछा है बिगेस्ट, तो बिगेस्ट कौन सी है? एरिया वाइज, एरिया वाइज है राजस्थान। ठीक है, तो ये भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें उन्होंने क्लोजेस्ट पूछा था, अगर उन्होंने दूर वाला पूछा होता तो वो होता प्लूटो। ठीक है, तो ये इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स थे। तो ये थी हमारी आज की जीके की मोस्ट इम्पॉर्टेंट 50 क्वेश्चन वाली worksheet. बच्चों को आपने ज़रूर प्रैक्टिस करवानी है घर पे। बच्चों का जो जनरल नॉलेज जो इम्प्रूव होगी, ऐसी worksheet घर पे प्रैक्टिस करेंगे तो उनका GK level भी अप टू डेट रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with new subject. Please like, share and subscribe my channel and thank you for watching. Thank you.